Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. आज alok industry में हमें तेज़ी देखने को मिली एक से डेढ़ परसेंट की। साथ ही साथ टेक्निकल कैंडल स्टिक के आधार पर मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इसके अंदर हमें 20 और 21 के लेवल तक के इसके अंदर टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं या नहीं, और इस सिचुएशन में आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए, क्या आपको इसके अंदर और अपनी क्वांटिटी बढ़ा देनी चाहिए या इसमें से आपको सोल्ड कर देना चाहिए, तो इस बारे में आपको मैं बात बता दूंगी, तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बता देती हूँ आपको क्वांटिटी ट्रेडेड के बारे में। तो आप यहाँ पर क्वांटिटी ट्रेडेड देख सकते हैं 39.18% की देखने को मिल रही है और लोग अपने पोर्टफोलियो में इसे शामिल कर रहे हैं। Fifty five lakhs twenty eight thousand six hundred forty seven इसकी क्वांटिटी लोग इसे अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर रहे हैं। तो इसके पीछे की कोई ना कोई तो वजह ज़रूर यहाँ पर देखने को मिलती होगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी बाइंग क्वांटिटी 18,039 यहाँ पर क्वांटिटी उठाई जा रही है। विथ ए बाइंग प्राइस देख सकते हैं आप यहाँ पर 19.25 के प्राइस पर लोग यहाँ पर बाय करते हुए देखने को मिल रहे हैं। बल्कि अभी सिचुएशन देखी जाए तो स्टॉक की अभी फ़िलहाल देखी जाए प्राइस तो 19.15 की देखने को मिल रही है। तो लोग यहाँ पे 0.25 पर भी यहाँ पर अपनी बाइंग करते हुए देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको इसकी हिस्टोरिकल बताना चाहूँगी, जहाँ से यानी कि मई मंथ से लेकर अभी मैं 11 तक के इसकी जर्नी दिखाना चाहूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 18.850 तक स्टॉक यहाँ पर 1 2 3 यानी कि तीन बार यहाँ पर ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिला और वो एक वो स्टॉक एक लिमिटेड रेंज में यहाँ पर चलते हुए हमें देखने को मिल रहा था। लेकिन आज इस स्टॉक में थोड़ा सा ब्रेकआउट मिलते हुए हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि मई 4 को देख सकते हैं आप स्टॉक यहाँ पर 19.050 पर ट्रेड कर रहा था। 2 डिजिट्स पॉइंट्स उसके अंदर देखने को मिल रहे थे और हम यहाँ पर आप देख सकते हैं 19.250 तक का Levels यहाँ पर देखने को मिल रहा है स्टॉक के अंदर। और स्टॉक के अंदर ये जो तेज़ी बनती हुई देखने को मिल रही है ये कैंडल स्टिक के आधार से आप बेस्ट यहाँ पर समझ सकते होंगे। तो यहाँ पर मैं आपको पहले आज का जो कैंडल स्टिक है उसके ऊपर से बताना चाहूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो ये बुलिश कैंडल स्टिक हमें देखने को मिल रही है ग्रीन वाली, जो कि काफ़ी बिग देखने को मिल रही है, जिसके चलते अब स्टॉक में हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिल सकती है। क्योंकि आप जहाँ तक चार्ट देख रहे हैं वहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मार्जिन है इसके लेवल तक स्टॉक हमें चलते हुए देखने को मिल रहा है। जब तक स्टॉक ये ग्रीन कैंडल स्टिक के और भी नीचे नहीं जाएगा, मतलब यहाँ पर गिरावट हो गया ऐसी संभावना होती। लेकिन ये स्टॉक अगर इस कैंडल के यहाँ तक रेंज में ही चलते हुए हमें देखने को मिला तो स्टॉक को यहाँ से एक ब्रेकआउट मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अदरवाइज स्टॉक वेल परफॉर्म हमें करते हुए देखने को मिल रहा है और स्टॉक का परफॉर्मेंस भी ऐसा ही होते हुए हमें देखने को मिलेगा और इसके अंदर तेज़ी बनते हुए हमें देखने को मिल सकती है।
साथ ही साथ ये तो हो गए आज के चार्ट पैटर्न के बारे में। आपको मैं पिछले वीक का भी चार्ट पैटर्न बताना चाहूँगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक एक लिमिटेड रेंज में चलते हुए हमें देखने को मिल रहा था, जैसे मैं आपको हिस्ट्री पे से बताने की कोशिश कर रही थी मई मंथ के स्टार्टिंग से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी बुलिश कैंडल स्टिक यहाँ पर बनते हुए हमें देखने को नहीं मिल रही थी, तो जिसके चलते स्टॉक का परफॉर्मेंस काफ़ी लिमिटेड रेंज में हमें चलते हुए देखने को मिला। और साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बुलिश कैंडल स्टिक यहाँ पर बनते हुए देखने को मिली। उसके बाद स्टॉक में ज़्यादा गिरावट हमें निचले ओर पर होते हुए नहीं देखने को मिली और स्टॉक में ये बड़ी कैंडल स्टिक बनते हुए देखने को मिली। तो यहाँ से एक अपवर्ड मोमेंटम यहाँ पे स्टॉक में देखने को मिल सकता है। अब तो ये तो बात हो गई शॉर्ट टर्म वाइज। आपको मैं अब 2020 तक की होल्डिंग की बात बताना चाहूँगी। अगर आप इस स्टॉक में अभी इन्वेस्ट कर कर ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी लेकर आप बैठेंगे तो ये बहुत लोअर रेंज अभी स्टॉक की हमें देखने को मिल रही है और अगले एक साल में आपको इसके Levels 22 तक के देखने को मिल सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस स्टॉक के अंदर होते हुए देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि this means that if you invested hundred dollars now your current investment may be worth one hundred sorry हाँ one hundred seventeen point two hundred fifty five dollars आपकी बन जाएंगे अगले साल में। तो वन ईयर की आपका ये जो इन्वेस्टिंग होगी इस स्टॉक के अंदर, तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट इसके अंदर कमा कर देगी। तो ये एक आपको चांस मिल रहा है इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करने का लोअर प्राइस के ऊपर, तो आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में आपको इसमें रेवेन्यू की बात करना चाहूँगी। आप इसका रेवेन्यू देख रहे हैं तो आपको यहाँ पर रेवेन्यू इसका देखने को मिलेगा कि 748 का देखने को मिला था मार्च 20 में। मार्च 20 से लेकर मार्च 21 तक आप देख सकते हैं कि इसके रेवेन्यू में कितना ज़्यादा इजाफा होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। थ्री डिजिट से डायरेक्ट ग्रोथ हमें फोर डिजिट्स में होते हुए देखने को मिल रही है। रेवेन्यू वाइज स्टॉक का परफॉर्मेंस तो बहुत ही खास देखने को मिल रहा है, लेकिन प्रॉफिट और इसकी जो नेटवर्थ होती है, जो कि स्टॉक के अंदर मेन चीज़ मानी जाती है, उसमें स्टॉक थोड़ी सी कमतरता दिखा रहा है। और इस क्वार्टर में तो उसके minus five five hundred crore rupees के नेगेटिव रिजल्ट्स लगने की वजह से स्टॉक के अंदर काफ़ी गिरावट हमें होते हुए देखने को मिली। सितंबर ट्वेंटी का परफॉर्मेंस देखते हैं, काफ़ी अच्छा देखने को मिला। मार्च ट्वेंटी का भी हमें थोड़ा बहुत ठीक ठाक देखने को मिला, लेकिन दिसंबर ट्वेंटी से इसके ऊपर एक इम्पैक्ट करते हुए हमें देखने को मिल रहा है। और ये जो टेक्सटाइल से रिलेटेड वर्क करते हुए देखने को मिलता है ये स्टॉक, इसमें इसके कॉम्पिटिटर बहुत सारे अवेलेबल होने की वजह से स्टॉक का ज़्यादा हमें ग्रोथेबल मूवमेंट्स या परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिलता है इसके प्रॉफिट में देखा जाए तो। अदरवाइज स्टॉक में कोई भी बुराई नहीं है। और इसके ऊपर नेगेटिव रिजल्ट आने का एक वजह यही है कि इसके ऊपर कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट पड़ते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि सभी अभी लॉकडाउन के सिचुएशन में है, इसकी वजह से इसका हमें डिमांड में थोड़ी सी वर्टैलिटी देखने को मिल रही है।
अदरवाइज स्टॉक का आज का परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छा देखने को मिला, जिसके चलते जो इसके अंदर इन्वेस्टेड थे वो बहुत से खुश हो चुके होंगे और इसके अंदर फ्यूचर भी अच्छा खासा बनते हुए देखने को मिल रहा है। तो alok industry के रिलेटेड जो पहले से ही इन्वेस्टेड है उनके लिए तो अच्छी बात है कि और एक साल इसके अंदर होल्डिंग कर कर आप अच्छा खासा मुनाफा इसमें से कमा सकते हैं। और जो फ्रेश बाइंग यहाँ पर करना चाहते हैं वो 19.15 के लेवल पे तो अभी फ़िलहाल मत खरीदिएगा, इसमें थोड़ी गिरावट होने के बाद इसके 19 या 19 के थोड़े निचले लेवल पर आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। So thank you so much.